इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
का, हमारी कौमी तारीख का एक बड़ा, मैं समझता हूँ, तारीख दिन है। आज के दिन सकूत ढाका हुआ था। उस पर बहुत से लोग बातचीत कर रहे हैं, उसकी वजूहात पे भी बहस हो रही है, लेकिन मुख्तसरन यही है कि लगता कुछ यूँ है कि आज उनचास साल गुजर जाने के बावजूद भी हमने कुछ ज़्यादा सीखा नहीं सकूत ढाका से, और हमारे कौमी रवैये वही हैं जो पहले थे। और ख़ाकिम बदहन लगता खुदा न करे खुदा न करे, लेकिन पाकिस्तान जो एक मुआज़े के तौर पे आया था, हमें मिला था, उसकी हमने सही मानों में कदर नहीं की। लेकिन मैं आज इस मौजू पे बात नहीं करना चाहता नाजरीन, मैं किसी और सकूत ढाका के हवाले से, लेकिन एक ख़ास इशू है जिसको मैं टच करना चाहता हूँ, उस पर बात करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे लगता यह है कि हमारी कौमी गैरत भी कहीं जा चुकी है। जो एक हमें एक गैरत का अंसर होना चाहिए था वो भी कहीं नापैद सा हो गया है। कहीं नज़र नहीं आता कि हम बहैसियत एक इस्लामी ममलिकत के हम वाकई मुसलमान भी हैं, या पाकिस्तान से वाकई हमें कोई मोहब्बत भी है, या पाकिस्तानियों का हम कोई ख्याल रखते हैं। ये उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है नाज़रीन, जब पाकिस्तान बन रहा था तो बहुत से उस वक्त के जो हिंदुस्तानी थे वो उस वक्त के मशरक मशरक़ी पाकिस्तान में नकल मकानी करके आए, बिहार से आए, यूपी से आए, लेकिन ज़्यादा तो ज़्यादातर लोग बिहार से ही थे और इनकी तादाद तकरीबन आठ लाख के करीब थी जब उस वक्त पाकिस्तान बना। और ये लोग बड़े अच्छे रहे मशरक़ी पाकिस्तान में, क्योंकि इन्होंने अपने आप को पाकिस्तानी कहलाया, पाकिस्तानी थे, तो मशरक़ी पाकिस्तान ने इन्होंने अपने आप को सेटल किया, कारोबार किया और बड़ी तरक्की भी वहाँ पे की और बड़े खुशहाल तरीके से वहाँ रहते रहे। लेकिन 1971 के बाद जब मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बना तो उनको उनके घरों से निकाल कर, बड़े बड़े घरों से निकाल कर कारोबार उनसे छीन लिए गए। और आज तकरीबन कोई पाँच लाख के करीब ये बिहारी जो अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं, वहाँ जिस नागुफ्ता बे हालत में रह रहे हैं, कैंपों में रह रहे हैं, तकरीबन 116 कैंप्स हैं पूरे बांग्लादेश में, जिनमें ये पाकिस्तानी वहाँ इस वक्त रह रहे हैं। और उनकी हालत ऐसी है कि उसका बयान तो क्या तसव्वुर भी बहुत मुश्किल है। ना उनके पास बच्चे जो हैं, कई दो तीन जनरेशन से कोई तालीम नहीं है। बेचारे जिस कसम पुरसी की हालत में रहें, उसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। अगर हम अपने आप को पाकिस्तानी कहते हैं तो थोड़ा बहुत तो कभी उनका भी हमें ख्याल आ जाना चाहिए। लेकिन कोई ऐसा पाकिस्तान में कोई इस मौजू बात ही नहीं करता। 1974 में नाज़रीन पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था, जिसके तहत हमने ये कमिटमेंट दी थी कि हम इन पाकिस्तानियों को, जिनको आप लोग बिहारी कहते हैं मैं तो उनको भी पाकिस्तानी समझता हूँ, कि इन पाकिस्तानियों को पाकिस्तान लेगा। लेकिन ये मुआहिदा तकरीबन उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक हमने पौने दो लाख इन पाकिस्तानी जो बांग्लादेश में रह गए, हमने उनको वापस लिया। और उसके बाद फिर बिल्कुल खामोशी। उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर उन आज 2020 में हम आ गए हैं, लेकिन हम इस इशू से आंखें फेर रहे हैं। गो के राब्ता आलम इस्लामी ने भी बहुत काम किया। उस वक्त बहुत से अरब ममालिक ने, ख़ास तौर पर सऊदी अरब ने भी हमें ऑफ़र की कि आप इन तमाम पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में ले आइए जो बांग्लादेश में स्टक हैं, तो हम इनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करेंगे अपने अपने ममालिक में। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे के बाद फिर जो सिंध की हुकूमत पीपल्स पार्टी की थी, उन्होंने शोर ग़ौग़ा मचाना शुरू कर दिया। उनका ख्याल ये था कि जितने भी ये लोग पाकिस्तानी हैं, बिहारी हैं बाय ओरिजिन, तो ये आएंगे तो ये कराची में सेटल हो जाएंगे। तो एक कोई बुनियादी जो मकसद मैं कहने का आज ये है नाज़रीन के अगर हम पाकिस्तानी हैं तो हम किस तरह ये जो पाकिस्तानी इस वक्त बांग्लादेश में हैं उनको आने से रोक सकते हैं। यहाँ तक कि बांग्लादेश की सुप्रीम कोर्ट ने 2008 में बांग्लादेश की हुकूमत से यहाँ तक भी कह दिया कि आप इनको बांग्लादेशी तसव्वुर कीजिए, मानिए, और इनको आईडी कार्ड इशू कीजिए बांग्लादेश के। लेकिन इन बाग़ैरत और पाकिस्तानियों ने बांग्लादेश की नेशनैलिटी लेने से भी इनकार कर दिया। पाँच छः लाख जो इस वक्त पाकिस्तानी वहाँ मौजूद हैं, उनमें से हार्डली 200-300 लोगों ने सिर्फ ऑप्ट किया कि वो बांग्लादेश की नेशनैलिटी लेंगे। तो ये जज्बा हुब्बुल वतनी है उनका, आ, उन लोगों का, और जो अभी भी इस हालत में भी रहने के बावजूद भी पाकिस्तान का तराना गाते हैं, वो पाकिस्तान के गुण गाते हैं। गो के अभी भी उनके मसाइल जो हैं वो अपनी जगह मौजूद हैं, जो सख्तियाँ उन्होंने झेली हैं उसके बावजूद भी वो अपने आप को पाकिस्तानी कहलाना पसंद फरमा करते हैं। हम यहाँ हमारी बद, बद, बदबख्ती ही कही है कि हम पाँच लाख पाकिस्तानियों का ख्याल भी नहीं रख सकते। अगर पाँच लाख पाकिस्तानी जो इस वक्त बांग्लादेश में मौजूद हैं, अगर ये पाकिस्तान आ जाएंगे तो कौन सी क़यामत आ जाएगी।
कम अज़ कम हमें ये तो ख्याल करना चाहिए कि पाकिस्तान जिस नाम पे बना था, वहाँ तो अंसार और मुहाजरीन की आप देख लीजिए, किस तरह मदीना के अंसार ने मुहाजरीन जो मक्का से आए थे उनका इस्तकबाल किया था, अपने घर खोल दिए थे। लेकिन हमारी बदकिस्मती देखिए कि हम मदीना रियासत मदीना की बात तो करते हैं, लेकिन हमारे दिल वही मैं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन वही कुफ़ार की तरह जो मक्का के मुशरिकीन थे, उन्हीं तरह के हमारे दिल हैं। और ये जो है, मैं अभी तक ये बात समझ नहीं पाता हूँ कि हम क्यों इन पाँच लाख पाकिस्तानियों को बांग्लादेश के रहमो करम पे छोड़ रहे हैं। ठीक है, बांग्लादेश भी हमारा बरादर मुल्क है, लेकिन उन्होंने इन लोगों को तस्लीम नहीं किया। और जिस तरह वो रह रहे हैं, वो हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। हम सकूत ढाका की बात तो करते हैं, पॉलिटिशियंस को इल्ज़ाम तराशी करते हैं, आर्मी को लान तान करते हैं कि उनकी वजह से हुआ, उनकी वजह से हुआ, जिसकी वजह से भी हुआ हो, वो अब बात चले पुरानी होगी, हमने कुछ सीखा नहीं सीखा, वो भी किस्सा पारीना ही लगता है मुझे। लेकिन ये जो ज़िंदा लोग हैं पाँच लाख के करीब जो बांग्लादेश में इस वक्त रह रहे हैं, मुझे कोई बताए कि हम क्यों इनको नहीं ले रहे। अल्लाह गरीक रहमत करे जस्टिस अफजल चीमा साहब को, जो राब्ता आलम इस्लामी के जनरल सेक्रेटरी थे, उन्होंने बहुत कोशिश की कि इन तमाम को पाकिस्तानियों को हम पाकिस्तान ले आए। सेनेटर ज़फ़र हक साहब ने बहुत कोशिश की, लेकिन वो इनफरादी तौर पे कोशिशें तो होती रहीं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कोई ऐसा एक नहीं लाइमा अमल तैयार किया गया जिसके तहत ये पाकिस्तानी अपने मुल्क आ सकें, जो अपने मुल्क का दम भरते हैं हर हर लम्हा और हर लम्हा पाकिस्तान को याद करते हैं। तो ये क्यों कर रहे हैं हमारे रवैये? और हमारे रवैये इसलिए शायद ख़राब हो गए हैं कि हमने पाकिस्तान को एक रियासत तो हासिल कर लिया, लेकिन हम ये भूल गए कि पाकिस्तान की रियासत हासिल करने के बावजूद भी पाकिस्तान की जो तहरीक है ये बरकरार रहनी चाहिए। पाकिस्तान एक तहरीक का नाम है और ये तहरीक जो है ये सिर्फ पाकिस्तान की रियासत के बनने तक नहीं थी, ये तहरीक तो एक इस्लामी फ़लाही मुमलिकत बनाने तक थी। आज जो लोग पाकिस्तान को सेकुलरिज्म सेकुलर मुल्क बनाने की कोशिशों में जारी हैं, या ये कहते हैं कि जी कॉन्स्टिट्यूशन में जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है उसको निकाल दिया जाए, ये लोग इस कौम और इस रियासत से गद्दारी कर रहे हैं। पाकिस्तान अगर इस्लामी मुमलिकत नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आज अगर बलोच, पठान, पंजाबी, सिंधी हम सब यकजा हैं तो सिर्फ इस्लाम एक बाइंडिंग फोर्स है जो हमें एक साथ रखे हुए है। लेकिन एक बड़ी साजिश के तहत पाकिस्तान की जो इस्लामिक, जो हमारी इस्लामी एहसास है उसको कमज़ोर किया जा रहा है। तो खुदारा होश के नाखून लीजिए, अभी भी वक्त है, सकूत ढाका से कुछ सीख लीजिए। वहाँ बहुत सी हमने गलतियाँ की, उनको हमें नहीं दोहराना चाहिए, वरना और ये मैं समझता हूँ कि हमारा एक कौमी और हमारा अखलाकी, हमारा नज़रियाती, हमारा इस्लामी फ़रीज़ा है कि हम इन पाँच लाख जो पाकिस्तानी इस वक्त बांग्लादेश में मौजूद हैं, जो ऐसी हालत में रह रहे हैं कि आप उसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकते और यहाँ किसी को फ़िक्र ही नहीं है, यहाँ कभी कोई इसकी बात ही नहीं करता। मैं तो फ़र्त हैरत में हूँ नाजरीन कि क्या है, हमारे रवैये क्या हैं, हम कब बहैसियत कौम मैच्योर होंगे ताकि एक शख्स भी अगर पाकिस्तानी अपने आप को कहता रहा है तो उसकी हम किस तरह हिफाजत करेंगे। तो ये एक मामला है जिसको हमें इस पर सोचना चाहिए और मैं हुकूमत वक्त से भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से ये गुजारिश।
दोस्तों यहाँ पर वीडियो का होता है दी एंड। आप यहाँ से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपने अब्दुल बासित को सुना। अब्दुल बासित ने 1971 के युद्ध के बारे में वो बातें नहीं करी जो आप सुनना चाह रहे थे। वो बातें मतलब सरेंडर की, बांग्लादेश बनने की, भारत की जीत की, ये सब बातें अब्दुल बासित ने नहीं की। अब्दुल बासित ने दूसरे पहलू को छुआ है। पहलू ये था कि पाकिस्तान ने जो हरामखोरी की है अपने पाकिस्तानियों के साथ, उस पहलू को छुआ है। मतलब कहने का ये है कि आपको पता होगा 1947 में जब भारत को तोड़कर पाकिस्तान का जन्म हुआ था, तब भारत से जो बिहार में बस बसे मुस्लिम थे वो पाकिस्तान गए थे, मतलब ईस्ट पाकिस्तान गए थे, मतलब बांग्लादेश जो आज का है वहाँ गए थे, क्योंकि वहाँ से पास पड़ता है, वहाँ रहने के लिए गए थे। और 1971 में जब बांग्लादेश बनने वाला था तो ये बिहारी लड़ रहे थे पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की फ़ौज की तरफ से, मुक्ति वाहिनी की तरफ से नहीं, पाकिस्तान के लिए। और ये इन्हें बहुत बुरी तरह से वहाँ पीटा गया, वहाँ इन्हें नागरिकता नहीं दी गई। वहाँ पर आज भी ये लोग कैंपों में रह रहे हैं और पाकिस्तानी उन्हें अभी तक अपने देश में वापस नहीं ले रहे हैं। आप समझ सकते हैं पाकिस्तानी कितने बड़े हरामखोर और इस तरीके का दोगलापन करते हैं। ये, ये वही पाकिस्तानी हैं जो दिन रात से कश्मीरी, इंडियन मुस्लिम, बर्मा के रोहिंग्यान मुस्लिम, श्रीलंका में, यूरोप में, अमेरिका में, अफ्रीका में, नागालैंड, अम, कहीं पर भी मतलब मार्स, चंद्रमा, कहीं पर भी मुसलमान रह रहे हैं, वहाँ की बातें ये हम दिन रात से करेंगे। लेकिन इनके जो खुद के लोग हैं, खुद के बांग्लादेश में जो बसे पाकिस्तानी हैं, जिन्हें बांग्लादेश की नागरिकता नहीं मिली या मिल भी रही है तो ये पाकिस्तान की ही नागरिकता चाहते हैं, उन्हें ये स्वीकारना नहीं चाहते, अपने देश में नहीं रखना चाहते। तो आप समझ सकते हैं कितने हरामखोर हैं। और अब्दुल बासित ने इस बारे में सच बोला, अप्रिशिएट करता हूँ, लेकिन अब्दुल बासित को आप, अ, बहुत, मतलब इनको, इनकी तारीफ़ नहीं कर सकते, बहुत ही बड़े हरामखोर हैं। आपने इनके पुराने वीडियो देखे होंगे, झूठ बोलने में माहिर हैं ये, ये किस तरीके की बातें करते हैं इन्हें भी आप इनको अच्छे से जानते हैं। लेकिन आजकल क्योंकि ये इमरान खान के फेवरेट नहीं है तो ये सच बोल रहे हैं, अच्छी बात है। इस तरीके के सच बोलेंगे तो आपके लिए इस तरीके के वीडियो आते रहेंगे। अब्दुल बासित ऐसा लग रहा है हसन निसार जैसा कुछ सच बोल रहे हैं। हालांकि ये हसन निसार भी आजकल वो पुराने वाले हसन निसार नहीं रह गए हैं जो हसन निसार हुआ करते थे, काफ़ी दिलेरी से बातें करते थे।
तो दोस्तों 1971 में भारत ने तो युद्ध बहुत ही आसानी से जीत लिया था। तेरह दिन में भारत ने वो युद्ध जीत लिया था, लेकिन भारत की पॉलिटिकल विक्ट्री नहीं मानी जाती 1971। आपको पता होगा, जो पॉलिटिकल पंडित हैं वो बोलते हैं, जो विदेश नीति के जानकार हैं, जो आज बोलते हैं कि भारत उस समय टेबल पर वो वॉर हार गया था। चाहता तो भारत उस समय पीओके भी ले सकता था। इतने सारे पाकिस्तानी फौजियों को जब भारत ने सरेंडर कराकर कैद किया था, अगर उनके बदले में भारत पीओके ले सकता था। भारत ने वेस्ट पाकिस्तान के बहुत सारे इलाके जीते थे, उन्हें ले सकता था। तो भारत पॉलिटिकल पॉलिटिकली जो टेबल पर ये वॉर हार गया था, इंदिरा गांधी भुट्टो से ये वॉर टेबल पर हार गई थी। हालांकि बांग्लादेश बना था, लेकिन भारत चाहता तो पाकिस्तान से जो पीओके है वो पूरा ले लेता उस टाइम पे और उसको देना भी पड़ता। भारत समझ सकते हैं आप पाकिस्तान कितना बैकफुट पे था उस टाइम पे। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। पॉलिटिकल तौर पर भारत ये वॉर क्यों हारा और इसके पीछे क्या रीज़न थे। आपके कमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।